जब घर में किसी की मृत्यु होती है तो स्वाभाविक है कि हम बहुत दुखी होते हैं और बहुत विलाप भी करते हैं। लेकिन ऐसा करके कहीं हम मृतक की आत्मा को दुख तो तकलीफ़ तो नहीं पहुँचा रहे। गरुड़ पुराण जैसे धार्मिक ग्रंथों में भी मृत्यु के बाद इस तरह के शोक को करने से मना किया गया है। सनातन धर्म में मृत्यु के बाद शोक करने को अशुभ बताया गया है, क्योंकि मृत्यु एक परम सत्य है। भगवत गीता में भी लिखा है, मनुष्य के जीवन की अटल सच्चाई मृत्यु है। ये सच्चाई जानते हुए भी वो इससे भयभीत रहता है। उसका ये भय उसकी वर्तमान खुशियों को भी खराब कर देता है। मनुष्य को मृत्यु से कभी नहीं डरना चाहिए और मृत्यु के बाद विलाप भी नहीं करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है, जन्म और मृत्यु जीवन का ऐसा चक्र है जिससे हर किसी को गुजरना पड़ता है। इसलिए संसार में जिसने जन्म लिया है उसकी मृत्यु भी निश्चित है और ये अटल सत्य है। मृत्यु के बाद केवल शरीर नष्ट होता है, उसकी आत्मा कभी नहीं मरती। अपने किसी प्रियजन से हमेशा के लिए बिछड़ जाने पर दुख होना तो स्वाभाविक ही है। माया के संसार में फंसे हुए लोगों का अपने प्रियजन के लिए दुखी होना तो स्वाभाविक है और इससे आत्मा भी, मृतक की आत्मा भी अछूती नहीं रहती। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, मैं संपूर्ण प्रकृति को, जगत को नियंत्रित करता हूँ। भगवान श्री कृष्ण भी गीता में कहते हैं, मैं ये संपूर्ण प्रकृति को नियंत्रित करके यहाँ मौजूद प्राणियों को उनके कर्मों के अनुसार बार बार बनाता और जन्म देता हूँ। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि सभी जीव अपने कर्मों के अनुसार नया जन्म पाते हैं और यही जीवन का सत्य है। भगवान श्री कृष्ण ने इसकी तुलना हमारे वस्त्र बदलकर नए वस्त्र पहनने से की है। जिस प्रकार हम पुराने वस्त्र निकालकर नए वस्त्र पहनते हैं और खुश होते हैं, उसी प्रकार आत्मा भी अपने पुराने शरीर को छोड़कर नए शरीर में प्रवेश करती है, नया जीवन शुरू करती है और उसे उसके कर्मों के अनुसार नया जीवन मिलता है। गरुड़ पुराण में भी बताया गया है कि किसी भी प्रियजन की मृत्यु पर शोक नहीं करना चाहिए, क्योंकि मृतक की आत्मा भी हम इतनी जल्दी अपने पुराने रिश्तों से मोह भंग नहीं कर पाती और अगर हम दुखी होते हैं तो वो भी हमारे लिए विचलित होती है और वो इस बंधन से मुक्त नहीं हो पाती।
और वो आपको दुखी देखकर, पीड़ित देखकर वो आगे का सफ़र शुरू नहीं कर पाती और वहीं की वहीं आपके आसपास ही भटकती रहती है। गरुड़ पुराण में कुछ नियमों का पालन करने की बात कही गई है, जिससे आत्मा इन बंधनों से मुक्त होकर आगे का जीवन शुरू कर सके। इन नियमों का पालन करने से मृतक को आगे का सफ़र शुरू करने से में आसानी रहती है और वो बंधनों से मुक्त होता है। इस नियम के अनुसार अपने प्रियजन की मृत्यु के बाद उसका अंतिम संस्कार उसके प्रियजन या उसके घर के सदस्य द्वारा किया जाना चाहिए, क्योंकि जब मृतक का शरीर का दाह संस्कार हो जाता है तो उसका मोह भी कमज़ोर हो जाता है और इस तरह मृत व्यक्ति को मुक्ति मिलती है। और विज्ञान भी तो यही कहता है, जब हम किसी मृत व्यक्ति के पर बहुत ज़्यादा शोक करते हैं तो हम तनाव की तरफ बढ़ते जाते हैं। हमारे अंदर इस तरह के हार्मोनल चेंजेस होते हैं जिससे हम धीरे धीरे डिप्रेशन की तरफ चले जाते हैं। इसलिए जो व्यक्ति चला गया उसके लिए बहुत ज़्यादा शोक नहीं करना उचित नहीं है। दुखी होना तो स्वाभाविक है, लेकिन बहुत ज़्यादा पूरी तरह से उस उस बात में डूब जाना उचित नहीं है, क्योंकि अगर हम अपने खुद स्वस्थ रहेंगे तो हम उस मृत व्यक्ति द्वारा छोड़ी गई जिम्मेदारियों को निभा पाएंगे। इससे जुड़ी हुई एक छोटी सी स्टोरी हम आपको बताते हैं जिससे आपके जीवन में बहुत बदलाव आएंगे। एक बार एक बूढ़ी महिला गौतम बुद्ध को बहुत मानती थी। एक दिन उसके बेटे की मृत्यु हो गई। बेटे की मृत्यु पर माँ बहुत दुखी थी। वह तुरंत ही गौतम बुद्ध के पास इस आस के साथ पहुंची कि वो उसके बेटे को फिर से जिंदा कर देंगे। वह बहुत दुखी थी, विलाप कर रही थी। महिला गौतम बुद्ध को भगवान मानती थी। उसे लगता था उसके बेटे को जीवन दान जरूर मिल जाएगा। महिला की बात सुनकर बुद्ध ने कुछ देर सोच विचार किया। सोचने के बाद बुद्ध बोले कि इसके लिए तुम्हें गांव के किसी एक घर से एक मुट्ठी सरसों के दाने लेकर आना होगा, लेकिन एक बात याद रखना, घर ऐसा हो जहां कभी किसी की मृत्यु न न हुई हो। महिला बेटे के मरने से बहुत दुखी थी तो उसे एक उम्मीद मिल गई, उसका बेटा फिर से जिंदा हो सकता है। बुद्ध की बात सुन मानकर वो गांव की ओर निकल गई। घर घर जाकर एक मुट्ठी सरसों के दाने खोजने लगी। महिला घर घर जाकर पूछ रही थी, अगर इस घर में किसी की मृत्यु तो नहीं हुई हो तो मुझे एक मुट्ठी सरसों के दाने दे दो। वो महिला जहाँ जहाँ जाती थी उसे यही जवाब मिलता था कि उनके घर में मृत्यु तो हुई है। घर में किसी के घर में पिता, किसी के घर में माता, किसी के घर में पति और किसी की संतान की मृत्यु हुई थी। पूरे गांव में एक एक घर में महिला ने सरसों के दाने मांगे, लेकिन सफलता में नहीं मिली। अंत में वह समझ में आ गया कि बुद्ध ने उसे ऐसा करने के लिए क्यों कहा। महिला समझ गई कि मृत्यु अटल सत्य है और सभी को एक दिन मरना ही है।
जब वो बुद्ध के पास लौटकर आई तो उसका मन शांत हो चुका था। बेटे के मरने का दुख था, लेकिन उसकी व्याकुलता खत्म हो चुकी थी। गौतम बुद्ध का संदेश कि हर व्यक्ति की मृत्यु तय है, इसलिए किसी के मरने पर बहुत ज़्यादा शोक नहीं करना चाहिए। अपनी मृत्यु को लेकर भी मन में डर न रखें, दुखी होकर वर्तमान खराब न करें, क्योंकि मृत्यु तो एक दिन होनी है, लेकिन आज तो का उस वक्त खराब न करें।